Hello guys, welcome back to your YouTube channel WS Academy, WAHEED SIR'S ACADEMY. उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपनी प्रिपरेशन जो है कर रहे होंगे। जैसे कि आपको पता है कि हमने ऑलरेडी जो हमने प्रैक्टिकल या मैथ जिसे हम टेबुलर फॉर्म जो है या अकाउंटिंग जो है सारा, ठीक है, वो हमने अच्छे से पढ़ा। अब हम जो पढ़ रहे हैं थ्योरेटिकल टॉपिक्स, और इसमें भी हमने तीन टॉपिक जो है अच्छे से कवर कर लिए हैं गाइस, ठीक है, और उनके एमसीक्यू सीरीज़ भी कर लिए हैं, ठीक। और आज जो स्टार्ट करने जा रहे हैं that is next theoretical topic, that is cost management budgetary control, ठीक है गाइस। तो ये भी कोशिश करते कि आज ही हम ये सारा जो है ख़त्म करेंगे, ठीक। तो let's start today's topic guys, budgetary control. सबसे पहले हमने देखना है कि BUDGETARY CONTROL होता क्या है। BUDGETARY CONTROL is a process by which budgets are prepared for the future, ठीक है। याद रहे, देखो जी, फॉर एग्जांपल आप अभी ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हो, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको देखना है कि फॉर एग्जांपल आपके, आप क्या देख रहे हो नवंबर में या दिसंबर में आप देख रहे हो कि आपके पास है for example two lakh rupees जो कि आपको खर्च करने हैं नेक्स्ट ईयर, या आपके पास ट्वेल्व लाख रुपीज़ है, चलो ठीक है, ट्वेल्व लाख रुपीज़ जो है आपको जो है आपके पास ये बजट है। और आप क्या करते हो, आप बनाते हो कि मुझे यह इतना एक्सपेंडिचर होता है, फॉर एग्जांपल जो मेरा घर का खर्चा जो होता है पर मंथ, पर मंथ वो होता है फॉर एग्जांपल थर्टी के का, तो आप देख, देखोगे कि थर्टी के इंटू ट्वेल्व कितना हो जाएगा, that is thirty six, ठीक है, three lakh six thousand rupees, three lakh sixty thousand rupees आपका पहले ही इसमें खर्चा हो जाएगा ट्वेल्व लाख में। उसके बाद आप देखते हो कि जो एक्सपेंसेस है आपके अपने पर्सनल एक्सपेंस वो कितना, आप कैसे मैनेज करते हो, ठीक है, आपको कैसे फॉर एग्जांपल आप सोचते हो कि नहीं मेरा जो ये पैसा जो है फ्यूचर में क्या होना चाहिए, फ्यूचर के लिए ये मैं पहले ही डिपॉजिट करके रखता हूँ, ठीक है, तो ताकि मुझे फ्यूचर में ज़रूरत पड़े, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर फॉर एग्जांपल किसी की शादी है तो वो वहाँ पे आपको for example fifty lakh rupees लगते हैं, तो आपके पास से पहले होने चाहिए। कैसे कि जब आप पहले क्या करोगे, पहले जितना फॉर एग्जांपल आप कमाते थे, फॉर टेन लाख रुपीज़ कमाते थे पर ईयर, आप इसमें से एट लाख रुपीज़ ही खर्च करते हो, टू लाख रुपीज़ बचाते हो। लेकिन ये एट लाख ऐसे आप खर्च करते हो ना, आपको पहले ही पता होता है कि मुझे इस टाइम इतना खर्च करना है, यहाँ पे इतना खर्च करना है, मुझे हंड्रेड रुपीज़ का खाना खाना है, तो that means आप एक किस्म का पहले ही क्या बनाते हो बजट, ठीक है। क्या होता है जो बिज़नेस होता है ना, बिज़नेस, ठीक है, वो पहले ही बजट बनाता है कि मुझे इस साल में, वो पहले ही लिखता है कि मुझे इस साल में इतना एक्सपेंस होगा, ठीक है, इतना मुझे क्या करना है, गुड्स मुझे इतने ख़रीदने हैं, हाँ, या मेरे पास कितने पैसे स्टोर रहेंगे या गुड्स कितने स्टोर रहेंगे वो पहले आपको बजट। तो ये सारा जो प्रोसेस होता है यह गवर्नमेंट बजट बनाता है पर ईयर बनाता है नेक्स्ट ईयर के लिए कि हमें क्या क्या करना है। वहाँ पे वो लिखता है कि हमें रोड्स बनाने हैं, इतने पैसे यहाँ पे मुझे खर्च करने हैं, ठीक है गाइस, और इस स्टेट को मुझे इतना फंड करना है, ठीक। तो ये, ये सारा कुछ होता है, ये आम ज़िंदगी में भी है और ये गवर्नमेंट भी करता है। क्या BUDGETARY CONTROL is a process, ये वो प्रोसेस होता है in by which budgets are prepared, जिसकी वजह से हम क्या हाँ बजट्स को हम प्रिपेयर करते हैं ताकि हम फ्यूचर पीरियड या for the future period and are compared with the actual performance. और हम क्या करते हैं, हम हम कंपेयर करते हैं हम actual performance for finding out vacancies if any, variances if any. For example आप नेक्स्ट ईयर क्या बनाते हो, अब आप पहले देखते हो कि इस साल में मुझे कितना खर्चा होता है, ठीक है, नेक्स्ट ईयर मुझे कितना खर्चा करना है, काम करना है, ठीक है, मुझे क्या करना है, जो मैं फालतू चीज़ें कर रहा हूँ, जो मुझे ज़रूरत भी नहीं है वहाँ पे अगर मैं खर्चा कर रहा हूँ वो काम करूँगा मैं नेक्स्ट बजट में, ठीक है। तो वो क्या करते हो, कंपेयर करते हो इन दोनों को, क्या करते हो कंपेयर। और जो आपको वेरिएंस लानी है, मीन्स अगर आपको फॉर एग्जाम्पल लगता है कि मुझे यहाँ पे ज़्यादा खर्चा होता है, मुझे इतना खर्चा नहीं करना होता है, तो यहाँ पे आप वो क्या कर सकते हो, वो चेंज कर सकते हो, वो काम कर सकते हो। तो ये वेरी हो सकता है बाय कंपेयरिंग, तो उस हिसाब से, ठीक है गाइस। तो उसके बाद बोलता है a good budget must be well planned. एक गुड बजट बनाने के लिए वो वेल प्लानड होना चाहिए, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, रियलिस्टिक होना चाहिए कि अगर आप सोचते हो कि ये मुझे करना है या लिखते हो या कहीं पे स्टोर करते हो, ठीक है, वो, वो आपको उतना ही खर्चे रियल, हाँ रियलिटी में वो आपको करना है। एंड क्लियरली कम्युनिकेटेड, और आपको वो फिर समझ आना चाहिए कि मैंने ये कैसे क्या किया था, कैसे मैंने बजट बनाया था, कहाँ पे मुझे क्या करना है, ठीक है। It's an aid for management for future course of actions like planning, programming, control. इसमें क्या क्या होता है, प्लानिंग होती है, प्रोग्रामिंग और कंट्रोलिंग होता है। और ये कौन करता है, ये मैनेजमेंट करता है, ठीक है, ये सारा मैनेजमेंट करता है कि मुझे क्या फॉर एग्जांपल मुझे क्या किस प्लान से जाना पड़ेगा या कौन सा प्रोग्राम मुझे यहाँ पे अप्लाई करना है या मैं कैसे कैसे कंट्रोल कर सकता हूँ किसी चीज़ को, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है objective of BUDGETARY CONTROL। Objective क्या है इसके, ठीक है, डिफाइनिंग the, सबसे पहली बात है defining the objectives of the enterprise. जो इसका पहला ऑब्जेक्टिव है ना, इसमें ये बोलता है कि ये इंटरप्राइज के जो ऑब्जेक्टिव्स है, ठीक है, जो वो चाहती है कि यहाँ पे ये करना, ये उनको डिफाइन करता है, ठीक है गाइस। उसके बाद प्रोवाइडिंग प्लान्स, ये प्लान आपको देता है for achieving the objective so defined. जो आपने ऑब्जेक्टिव बनाए हुए हैं उनको अचीव करने के लिए आपको प्लान्स बना बोलता है गाइस, ठीक है। उसके बाद बोलता है तीसरा जो इसका ऑब्जेक्टिव है that is coordinating the activities of various departments. ये बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को क्या करता है, कोऑर्डिनेट कराता है। मीन्स फॉर एग्जांपल इसकी एक्टिविटी जो है ये इसके साथ मर्ज करता है। फॉर एग्जांपल इसको क्या करना है, इसको यहाँ पे पैसे खर्च करने हैं, फॉर एग्जांपल इसको गुड्स लाने हैं, ठीक है। गुड्स क्यों लाने हैं? ताकि ये गुड्स को क्या कर सके, रिसेल कर सके। तो ये क्या करता है, ये जो वेरियस डिपार्टमेंट्स होते हैं ना इसमें इन्वॉल्व हो, ये इनको क्या कराता है, कोऑर्डिनेट कराता है, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है operating various departments and cost centres economically and efficiently. ये क्या करता है, ऑपरेट करता है बहुत सारे डिपार्टमेंट्स को इकोनॉमिकली और एफिशिएंटली, ठीक है guys. Increasing the profitability by eliminating waste. जो भी इसमें लगता है कि मुझे पिछले साल ये ये वेस्ट हो रहा है कि यहाँ पे मैं ज़्यादा पैसे खर्च कर रहा हूँ और मुझे फ़ायदा भी नहीं मिल रहा है, ठीक है, वो वेस्ट हो रहा है पैसा, वहाँ पे क्या कर सकता है, एलिमिनेट कर सकता है उस वेस्ट को, जिसकी वजह से अपने जो प्रॉफिट है ना वो इंक्रीज़ कर सकता है, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है सेंट्रलाइजिंग द कंट्रोल सिस्टम. ये कंट्रोल सिस्टम को क्या करता है, सेंटर सेंट्रलाइज, ठीक है। तो that means सब कुछ इसी के हाथ में होता है गाइस, ठीक है। जो कंट्रोल सिस्टम होता है ना वो इन्हीं के हाथ में होता है, ठीक। उसके बाद आता है correcting variance from set standard, fixing the responsibility of various individuals in the enterprise. तो जितना भी फॉर एग्जांपल इसको लगता है कि यहाँ पे ये प्रॉब्लम हो रही है या वेरिएंस दिखा रहा है, ठीक है, तो वहाँ पे ये क्या कर सकता है, रेस्पॉन्सिबिलिटी जो है बहुत सारे इंडिविजुअल्स की या एंटरप्राइजेस की, ठीक है, तो वो वहाँ पे क्या बना सकता है, वहाँ पे कुछ रूल्स बना सकता है या रेगुलेशंस बना सकता है या कोई तरीका बना सकता है जिसकी वजह से वो वेरिएंस ना आए, ठीक है, करेक्ट कर सके। उसके बाद आता है इसमें टाइप्स ऑफ बजट, जो इसमें सबसे मेन है वही टाइप्स ऑफ बजट्स, कौन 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 से टाइप्स ऑफ बजट है। सबसे पहले हमें पढ़ना पड़ेगा classification according to the time. Time के हिसाब से कितने टाइप्स ऑफ बजट्स होते हैं। सबसे पहला आता है लॉन्ग टर्म बजट। इसमें ये क्या है, ये टाइप ऑफ बजट ही है लेकिन किसके अकॉर्डिंग टू द टाइम, ठीक है guys, according to the time के हिसाब से। लॉन्ग टर्म बजट में क्या आता है, क्या होता है वो, the budgets which are prepare to depict long term planning of the business. वो बजट जो आप बनाते हो किसके लिए, लॉन्ग टर्म प्लानिंग के लिए, किस हाँ बिजनेस को चलाने के लिए लॉन्ग टर्म प्लानिंग करते हो आप, तो तब जाके क्या बोल बोला जाता है, उस बजट को बोला जाता है लॉन्ग टर्म बजट। ये याद रहे the period of long term budgets varies between five to ten years. याद रखना ये जो बजट बनाया जाता है ना, कम से कम इसमें क्या होना चाहिए, फाइव टू टेन ईयर्स के बजट ही बनाना होता है पहले ही, ठीक है गाइज। उसके बाद the long term budget is done by top level management. याद रखना जो लॉन्ग टर्म प्लानिंग है ना, ये टॉप लेवल की मैनेजमेंट जो प्रिपेयर करती है, प्लान करती है, ठीक है। उसके बाद long term budgets are prepared for some sectors of the concern. Long term budget जो है ना कुछ कुछ कंसर्न, कुछ कुछ सेक्टर्स के लिए बना है, सब के लिए नहीं बनाया जाता, कुछ कुछ सेक्टर्स के लिए जो कि बहुत ज़्यादा, जो कि टॉप या हम बोल सकते हैं कि जो बहुत बड़ी क्या होगी, ठीक है, सेक्टर्स होंगे, जैसे capital expenditure, research and development, long term for example research and development की बात करते हैं हम। फॉर एग्जांपल कोई सैटेलाइट चढ़ाना है, उसमें क्या दो दिन लगेंगे, दस दिन या पाँच दिन या एक साल, उसमें क्या लगते हैं, उसमें कम अज़ कम कम अज़ कम छः साल सात साल लगते हैं। उस पहले वो रिसर्च करते हैं, फिर वो क्या करते हैं, वो मैं वो वो फिर बनाते हैं, ठीक है, वो, वो फिर टेस्ट्स करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है गाइस, ठीक है। और उसको फिर चढ़ाने में ऊपर, हाँ, उसमें ज़्यादा टाइम लगता है, एक महीना भी लग सकता है, दो महीना, अकॉर्डिंग टू the distance कहाँ पे वो पहुँचाना है, ठीक है गाइस। उसके बाद आता है इसमें शॉर्ट टर्म बजट, हाँ, इसका दो, दूसरा टाइप है ना, on the base of time, ठीक है। Short term budget, short term budget में कि these budgets are generally for one और टू ईयर्स, ये कि, किन कितने साल के लिए होता है, ये दो, एक या दो साल के लिए होता है। In the form of monetary term, monetary term means money के टर्म्स के हिसाब से ये बनाया जाता है, ठीक है। The consumers good, the consumers goods industries like sugar, cotton, textile और यूज़ शॉर्ट टर्म बजट। ये वाली जो इंडस्ट्रीज़ है ना, ठीक है, ये शॉर्ट टर्म बजट्स बनाती है गाइज, ठीक। उसके बाद इसका तीसरा टाइप आता है on the basis of time के हिसाब से, तो वो कौन सा है, current budget. The period of current budgets is generally for months, ये मंथ्स एंड वीक्स के लिए होता है। These budgets related to current activities of the business, ये बजट्स के किन के लिए बनाया जाता है, जो करंट एक्टिविटीज़ होती है बिजनेस में, ठीक है गाइस। आगे बढ़ते हैं हम, ये थे तीन types on the basis of time. और इसके बाद हम देखते हैं कुछ classification on the basis of functions के बेस पे अब, ठीक है। फंक्शंस के बेस पे सबसे पहला आता है ऑपरेटिंग बजट। ऑपरेटिंग बजट, ठीक है। जब फंक्शन की बात आएगी तो ऑपरेटिंग की बात आएगी, ऑपरेट करना, ठीक है गाइस। क्या होता है operating budget? These budgets related to the different activities और ऑपरेशंस ऑफ the firm. याद रहे ये जो बजट्स बनाए जाते हैं ना, ये डिफरेंट एक्टिविटीज़ के लिए बनाए जाते हैं या डिफरेंट ऑपरेशंस के लिए बनाए जाते हैं जो कि फर्म में होता है गाइस, ठीक है। The number of such budgets depend upon the size and nature of the business. याद रहे ये जो नंबर ऑफ बजट्स होते हैं ना, ये डिपेंड किस पे करता है कि साइज़ क्या होता है बिजनेस का या नेचर क्या है बिजनेस का, इसी पे ये बनाया जाता है। जितना ज़्यादा बड़ा बिजनेस होगा उतना बड़ा क्या बनाया जाएगा ऑपरेटिंग बजट भी, ठीक है guys. The commonly used operating budget, और बहुत सारे ऑपरेटिंग बजट्स है जो कॉमनली यूज़ होते हैं, जैसे सेल्स बजट, ये भी ऑपरेटिंग बजट ही होता है। प्रोडक्शन बजट, जैसे production cost budget, purchase budget, raw material budget, labour budget, plant utilization budget, manufacturing expense और वर्क्स ओवरहेड बजट, ठीक है।
Administrative and selling expenses budget और बहुत सारे ऐसे हैं। आपको ये याद रखना है कि ये किस टाइप के बजट में आता है, ठीक है ये सारे जो आते हैं ये ऑपरेटिंग बजट में आता है। आगे बढ़ते हैं हम, क्या बोलते हैं, the operating budget for a firm may be constructed in terms of programs. ये बनाया जाता है इन टर्म्स ऑफ प्रोग्राम्स भी, ठीक है, या ऑपरेशंस छोड़ो, इन टर्म्स ऑफ प्रोग्राम्स भी, या रिस्पॉन्सिबिलिटी, जितना जितनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी उसके हिसाब से भी बनाया जाता है। And and hence may consist of, और इसमें दो टाइप्स होते हैं इसके हिसाब से, जो कि प्रोग्राम बजट और रिस्पॉन्सिबिलिटी बजट, ठीक है। तो अब देखते हैं प्रोग्राम बजट होता क्या है। प्रोग्राम बजट जो है, सॉरी गाइस थोड़ा सा पानी पीता हूँ पहले, हाँ आगे बढ़ते हैं। याद रहे प्रोग्राम बजट भी एक ऑपरेटिंग बजट भी होता है, ठीक है। क्या बोलते हैं, थोड़ा सा जूम करते हैं। हाँ, program budgets it consist of expected revenues and costs of various products और projects that are termed as a major programs of the firm. याद रहे इसमें एक्सपेक्टेड रेवेन्यू होता है गाइस, ठीक है। ये जो प्रोडक्ट होता है ना इसमें, हाँ एक्स वो एक्सपेक्टेड होता है कि फॉर एग्जांपल इसमें कॉस्ट कितना आ सकता है, कितना कम या कितना ज़्यादा हो सकता है, ठीक है, वो बजट, ठीक है, जो प्रोग्रामिंग के हिसाब से, फॉर एग्जांपल अभी क्या चल रहा है या फ्यूचर में क्या होगा उस हिसाब से, ठीक है, जो बजट बनाया जाता है या उस हिसाब से कि एक्सपेक्टेड रेवेन्यू निकाला जाता है कि ये इस कंपनी की कितनी रेवेन्यू आ सकती है, जितना ये काम अच्छे तरीके से करते हैं, जितना ये इनकी सर्विस अच्छी है, ठीक है, इसमें कितना रेवेन्यू आ सकता है, ठीक है, तब जाके वो बजट बनाया, उसी हिसाब से बजट बनाया जाता है। That is programming budget. Such major program, हाँ, such major such a budget can be prepared for each product, हर किसी प्रोडक्ट लाइन के लिए और project product project showing revenues के लिए बनाया जाता है, कॉस्ट्स एंड रिलेटिव प्रॉफिटेबिलिटी के लिए बनाया जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है रिस्पॉन्सिबिलिटी बजट होता क्या है। When an operating budget of a firm is constructing in the responsibility area, जब भी ऑपरेटिंग बजट बनाया जाता है किस हिसाब से कि रिस्पॉन्सिबिलिटी एरिया कितना है, कितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, ठीक है, या कम होगी, उसी हिसाब से बजट जब बनाया जाएगा उसी बजट को हम बोलेंगे responsible budget. Such a budget shows the plan in terms of persons responsible of achieving them. याद रखना ये उस हिसाब से बजट बनाया जाता है कि फॉर एग्जांपल अगर हमारे पास दस आदमी है वो कितना काम कर सकते हैं, वो अब अगर सौ आदमी है वो कितना काम कर सकते हैं, तो डिपेंड करता है किस पे, in terms of persons responsible, कि एक पर्सन कितना रेस्पॉन्सिबल है इस काम को करने में, ठीक है, उसी हिसाब से बजट बनाया जाता है गाइस, ठीक है। जितने पर्सनस ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल होंगे उतना ज़्यादा ये बजट भी बनाया जाएगा। It is used by the management as control device. ये मैनेजमेंट क्या करता है, as a control device use करता है to evaluate the परफॉर्मेंस ऑफ एग्जीक्यूटिव, जो भी वहाँ वहाँ पे परफॉर्मेंस करते हैं, जो भी वहाँ पे फॉर एग्जाम्पल एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनकी परफॉर्मेंस क्या है, कितनी चल रही है, कितना उनको फॉर एग्जांपल पे किया जाएगा, ठीक है। Who are in charge of various cost centre, जो मतलब कि किस जगह पे हमें ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और किस हिसाब से हमें कम फ़ायदा मिलता है, ठीक है गाइस, उस हिसाब से बजट बनाया जाता है, ठीक। फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल मैं आपको बोलता हूँ जेके बैंक है, इसके फॉर एग्जांपल टू ब्रांच है, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे ज़्यादा काम होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, अकाउंट ज़्यादा है, लोन ज़्यादा लेते हैं, तो यहाँ पे कितने एम्प्लॉयज़ भी ज़्यादा होंगे, ठीक है, तो ये रेस्पॉन्सिबिलिटी इनकी ज़्यादा होगी। यहाँ पे क्या है, कम ये अकाउंट्स होल्डर्स है या यहाँ पे कम बिजनेस होता है, तो यहाँ पे एम्प्लॉयज़ भी कम ही रखेंगे ना, तो उसी हिसाब से यहाँ पे ज़्यादा बजट बनाया जाएगा, यहाँ पे कम बजट बनाया, तो रेस्पॉन्सिबिलिटी एरिया के हिसाब से बनाया जाता है। हाँ, the kind of responsibility area depend upon the size and nature of the business activity and organisation structure. तो यही मैंने अभी बताया आपको। उसके बाद आता है इसका दूसरा, that is financial budget. इससे पहले हमने on the base of function के हिसाब से पढ़ रहे हैं हम। फंक्शन के हिसाब से पहले ऑपरेटिंग बजट हमने पढ़ा, अब हम पढ़ेंगे financial budget. Financial budgets are concerned with cash receipts and disbursements, working capital, capital expenditure. देखो जी, ये सारा कंसर्न किससे करता है, जो भी कैश रिसीट्स आते हैं, जो पैसा आता है, याद रखना फाइनेंशियल की बात आती है ना, तो वो पैसों की बात आ रही है, यहाँ पे क्रेडिट्स की बात आएगी, ठीक है, कैपिटल की बात आएगी, याद रखना, या जो भी फाइनेंशियल पोजीशन की भी बात आएगी। इसलिए बोलता है कि cash receipts, disbur disbursements, working capital, capital expenditure कितना होता है, फाइनेंशियल पोजीशन क्या है बिजनेस का, और रिजल्ट ऑफ बिजनेस ऑपरेशंस, और जो ऑपरेशंस करते हैं बिजनेस, ठीक है, उनका रिजल्ट क्या हासिल हो रहा है, तो ये फाइनेंशियल बजट में आ रहा है। The commonly used financial budgets और जो कॉमनली यूज्ड फाइनेंशियल बजट्स किए जाते हैं ना यूज, वो पहले होता है cash budget, working capital budget, capital expenditure. ये देखो, ये सारा पैसों का मसला है, फाइनेंस का मसला है, ठीक है। इनकम की बात करें वो भी पैसा है, income statement budget, statement of retained earning budget, budgeted balance sheet, जिसे हम पोजीशन स्टेटमेंट बजट भी बोलते हैं गाइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, उसके बाद आता है मास्टर बजट। मास्टर के नाम से आपको ये जहन में आएगा, ये हर किसी का एक किस्म का क्या होगा, कहते हैं ना वो हर किसी का बाप होना, ठीक है, हाँ, तो ये एक हिसाब से वही बजट होता है। Various functional budgets are integrated into master budget. जब बहुत सारे फंक्शंस इंटीग्रेट किए जाते हैं, मिलाए जाते हैं, बहुत सारे फंक्शनल बजट्स जो होते हैं ना, बहुत सारे मिलाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल आप मिलाओगे कैश बजट को फॉर एग्जांपल किसके साथ आप मिलाओगे, यहाँ पे प्रोग्राम बजट के साथ, या फिर इनको और मिलाओगे कि इनके साथ बहुत सारे इनमें से बजट उठाओगे और एक ही बजट बनाओगे, तो उनको बोला जाता है मास्टर बजट, ठीक है। तो this budget is prepared by the ultimate integration. ये कब बनाया जाता है, कैसे बनाया जाता है, बाय, हाँ, बाय Ultimate integration of separate बहुत सारे अलग अलग फंक्शनल बजट्स को जब हम अल्टीमेट इंटीग्रेशन करते मिलाते हम, तब जाके ये एक बजट बनता है दैट इज़ मास्टर बजट ठीक है according to I C W A London क्या बोलता है? The master budget is summary budget ये समरी बजट होता है, हर किसी बजट का समरी बजट होता है incorporation in it is financial budgets का, ठीक है guys master budget is prepared by the budget officer याद रखना ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है मास्टर बजट कौन बनाता है? बजट ऑफिसर बनाता है। And it remains with the top level manager और ये कहाँ पे मतलब इसमें काम कौन करता है? ये टॉप लेवल मैनेजमेंट ही इसमें काम आता है। ठीक है guys this budget is used to coordinate the activities of various functional departments and also help of control device याद रखना, ये क्या करता है? ये जो बजट है कोऑर्डिनेट करता है बहुत सारे एक्टिविटीज़ को हाँ जो कि बहुत सारे अलग अलग फंक्शनल डिपार्टमेंट्स होते हैं और ये हेल्प करता है कंट्रोल करने का एज ए कंट्रोल डिवाइस यूज़ होता है, ठीक है? उसके बाद आता है गाइस क्या? उसके बाद आता है हाँ ये आज ही ख़त्म होने वाला है। Classification on the base of flexibility इससे पहले हमने पढ़ा टाइम उसके बाद हमने पढ़ा फ़ंक्शन अब हम पढ़ेंगे फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से जो क्लासिफिकेशन सो पहला टाइप इसका बजट का अकॉर्डिंग टू द फ्लेक्सिबिलिटी क्या बोलते हैं? फिक्सड बजट फिक्सड मीन्स जो सेम रहेगा ऑब्वियसली जो सेम रहेगा, आज भी वही होगा, कल भी वही होगा, परसों भी वही होगा, जो बजट सेम रहेगा जिसमें कोई भी अल्टरेशन हम नहीं कर सकते। According to the I C W A London fixed budget is is a budget fixed budget उस बजट को कहा जाता है which is design to remain unchange जो डिज़ाइन किया जाता है ताकि वो अनचेंज्ड रहे, ठीक है? Irrespective of the level of activity हाँ एक्चुअली अटेन्ड ठीक है? जिसमें आपको कोई भी चेंज नहीं लानी है, जो आपने बनाया है वही आप बनाते हो। याद रहे जो फिक्स्ड बजट है ना, ये पहले बार फॉर एग्जांपल अगर आपको जनवरी से ये बजट स्टार्ट करना है, ठीक है, जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी वन से, आप नवंबर में ही या दिसंबर, नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में या दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में यही बजट ऑलरेडी बना के रखते हो, ठीक है, जो फिर ये चेंज नहीं होता। Fixed budgets are suitable under static condition, ये स्टैटिक कंडीशंस के लिए सूटेबल होता है, ठीक है, जिसमें आपको चेंज लाने की ज़रूरत नहीं है, उसी को हम बोलते हैं स्टैटिक कंडीशंस, ठीक है। If sales expense and costs can be forecasted with greater accuracy then this budget can be advantageously used. याद रहे जब आपको लगता है कि सेल्स जो आपकी ज़्यादा होगी, एक्सपेंसेस और कॉस्ट जो होंगे वो ग्रेटर एक्यूरेसी में आपको दिखाया, हाँ फॉर एग्जांपल अगर आप बोलोगे आपकी सेल टेन लाख रुपीज़ होगी और आपको लगता है कि ये ग्रेटर एक्यूरेसी ये दिखाएगा, मीन्स आपको ये टेन लाख ही हो जाएगी या नाइन पॉइंट नाइन लाख हो जाएगा, ठीक है, सेल्स आपकी, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है ना ये वाला क्या हम बोलते हैं इसे फिक्सड बजट, यहाँ पे एडवांटेज यूज़ होता है, तब जाके आपको ज़्यादातर यही यूज़ करना चाहिए, इसी बजट के हिसाब से यूज़ करना चाहिए। The budget is prepared before the beginning of the financial year. यही मैंने आपको बोला, अगर आपको जनवरी में यूज़ करना है, ठीक है, अब नवंबर दिसंबर इससे पहले या अक्टूबर में भी बना सकते हो, फाइनेंशियल ईयर से पहले बनाते हो, ठीक है। उसके बाद आता है इसका दूसरा type, that is fixed budget. Fixed budget क्या होता है? Fixed budget consists of series of budgets. इसमें सीरीज ऑफ बजट्स होते हैं for different level of activity. For example आपको एक महीना एक बजट चाहिए, दूसरा महीना थोड़ा इसमें चेंज चाहिए, तीसरे महीने में चेंज, तो आप ये लेवल के हिसाब से चलते हो, लेवल के हिसाब से पहले ही बनाते हो, ठीक है गाइस। फ्लेक्स या इसमें ज़रूरी नहीं है पहले बनाना, आप चेंज भी, मतलब फॉर एग्जांपल आपने जनवरी में देखा कि नहीं ये मेरा बजट जो बनाया था थोड़ा सा गलत है, ठीक है, और फरवरी में भी चेंज, फरवरी में चेंज कर सकते हो, ठीक है। Flexible budget is defined as a budget which is which by recognising the difference between fixed, semi fixed and variable cost. जो भी फिक्स्ड कॉस्ट्स होंगे, सेमी फिक्स्ड कॉस्ट्स होंगे, वेरिएबल कॉस्ट्स होंगे, उनको ये क्या करता है, डिफरेंसेस दिखाता है कि इनमें क्या क्या फ़र्क होती है। Is to design the change in the relationship to the level of the activity. जब लेवल लेवल इंक्रीज होगी, ठीक है, या डिक्रीज होगी या चेंज हो जाएगी, इसमें रिलेशनशिप आपको दिखाया या चेंज इसकी दिखाई जाएगी कि कितनी चेंज आपको लानी है, कितना आपको क्या करना है, ठीक है। A flexible budget is prepared after taking into consideration unforeseen changes in the condition of the, ये जो प्रिपेयर किया जाता है ना फ्लेक्सिबल बजट, ये आप बीच में भी कर सकते हो, डिपेंड कर सकता है कि कंडीशंस आपकी क्या चेंज होती है, उस हिसाब से चेंज भी कर सकते हो बिजनेस में, ठीक है। उसके बाद आता है इसमें आपको main topic, that is zero based budgeting. Zero based budgeting क्या होती है, मैंने अभी आपको बोला, मैंने अभी आपको बोला जब हमने पहले बजट पढ़ा, मैंने आपको बोला हम बजट किस हिसाब से बनाते हैं, हम पहले कंपेयर करते हैं पिछले हिसाब से, ठीक है। फॉर एग्जांपल ट्वेंटी ट्वेंटी में जो बजट बनाया था, मुझे उसी हिसाब से ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी देखना है कि मुझे इसमें क्या कमी रही, वो इसमें पूरी करनी है, या इसमें क्या वेस्ट रहा जो इसमें इसमें से निकालना है, ठीक है। तो जो तो, तो that mean जो एक्सपेंसेस जो थे ना ट्वेंटी ट्वेंटी के, वो मैं मानता हूँ कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी या तो इंक्रीज़ थोड़ा सा हो सकते हैं या डिक्रीज़ हो सकते हैं। तो that means मैं कंपेयर करता था यहाँ पे, ठीक है। हाँ, ट्रेडिशनल के हिसाब से मैं कंपेयर कर, लेकिन जब ज़ीरो बेस्ड बजटिंग होती है ना, याद रहे यहाँ पे ज़ीरो से स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है कि इसमें पिछला या आगे वाला कुछ नहीं दिखाए देखते हैं, ये देखते हैं कि अगर ट्वेंटी ट्वेंटी वन का बजट बनाया जाता है ना, वो पहले ही से लिखते हैं कि एक्सपेंस हमें क्या करना है। वो यहाँ पे नहीं देखते कि ट्वेंटी ट्वेंटी में क्या किया था, वो खाली इसका देखते हैं कि यहाँ पे हमने कितना एक्सपेंस करना है, कितनी सेल होनी चाहिए, कितना क्या कहाँ पे क्या करना है, ठीक है, कितना टैक्स देना है आपको। तो zero based budget starts from zero, याद रखना ये ज़ीरो से स्टार्ट किया जाता है, रादर देन ट्रेडिशनल बजट। जो हम इससे पहले पढ़ते थे ना, वो ट्रेडिशनल बजट हम पढ़ते थे, that is based on previous budget. वो किस पे बेस पे थे? प्रीवियस बजट के बेस पे थे, ठीक है।
With this budgeting approach, जो ये बजटिंग अप्रोच है ना, you need to justify each and every expense before adding it to the actual budget. याद रहे आपको जस्टिफाई करना है, आपको लिखना है, आपको यहाँ पे मेंशन करना है कि आपको क्या कौन कौन से जो एक्सपेंस होंगे वो आपको ऐड करना है यहाँ पे एक्चुअल बजट में, ठीक है guys. The primary objective of the zero budgeting is the reduction of unnecessary cost by looking at the various cost can be cut. याद रहे इसका मेन पर्पज़ जो है ना वो क्या करना, करना है, जो आपको फजूल खर्चे होते हैं वो आपको ख़त्म करने हैं, जो खाली खर्चे आपको ज़रूरी होंगे वही आपको नेसेसरी खर्चे जो होंगे ना वो आपको करने हैं, ठीक है गाइस। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, to create a zero based budgeting involvement, ठीक है, of the employees is required. याद रहे इसमें एम्प्लॉयज़ की भी ज़रूरत पड़ती है। You can ask your employees what kind of expenses of the business will have to bear and figure out where you can control such expense. जो आपके एम्प्लॉयज़ है ना वही आपको बता सकते हैं कि हमने कहाँ पे जो ज़रूरी है आपके एक्सपेंसेस वहाँ करने हैं और जहाँ पे ज़रूरी नहीं है वहाँ पे क्या करना है, उनको कंट्रोल करना है गाइस, ठीक है। In a particular expense fails to benefit the business, the same should be axed from the। याद रहे वो एक्सपेंस जो, जो वो एक्सपेंस जो आपको आपके बिजनेस को फ़ायदा ना दे, बेनिफिट ना दे, जो फेल हो जाए बेनिफिट देने में, उसको आप क्या करो, एक्सेड करोगे, आप उसको कट ही करोगे फ्रॉम the budget, उससे निकालोगे बजट से, ठीक है गाइस। उसके बाद आप पढ़ना है लास्ट टॉपिक इसका, that is difference between traditional budget and zero based budget. याद रखना इसमें कुछ पॉइंट्स है जो आपको याद रखने हैं गाइस, ठीक है। In traditional budgeting the various traditional budgeting में the previous year's budget is taken, ये आपने पढ़ा as a base for the preparation of budget, whereas each time the budget under zero based budgeting is created, the activities reevaluated and started from scratch. याद रखना ट्रेडिशनल में क्या होता था, हम पहले प्रिपेयर करते थे तब बजट, जब हम पहले देखते थे कि पिछले साल में हमने कैसे हिसाब से बजट बनाया था, ठीक है। लेकिन ज़ीरो बेस्ड बजट में क्या होता है, वो आप नए से बजट बनाते हो और स्टार्ट कहाँ से करते हो, ज़ीरो से, मीन स्क्रैच से, ठीक है। The ex emphasis of the traditional budgeting is on the previous expenditure level. ये जो इस हिसाब से बनाया जाता है कि प्रीवियस एक्सपेंडिचर लेवल क्या था उसी हिसाब से नया बजट बनाया जाता है, ट्रेडिशनल बजट, ठीक है। लेकिन ज़ीरो बेस्ड बजटिंग में क्या होता है, focuses, focuses on forming a new economic proposal. याद रखिए न्यू इकोनॉमिक प्रपोजल बनाने के लिए ये बनाया जाता है whenever the budget is set, ठीक है। आगे बढ़ते हम, तीसरा, तीसरा पॉइंट इसका क्या है, in the traditional budgeting, traditional budgeting में क्या है, जस्टिफिकेशन ऑफ the, ठीक है।
है, टाइम या line items and expense are not all required. ये इस, ये ये चीज़ें इसमें ज़रूरत नहीं होती है। On the other hand zero based budgeting proper justification is required, या इसमें जस्टिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं, इसमें just taken into account the cost and benefit. याद रखना इसमें हमेशा देखना होता है कॉस्ट कितना होगा, बेनिफिट इसका क्या आएगा। लेकिन इसमें क्या होता था, इसमें ज़रूरी नहीं होता, इसमें खाली आपको क्या करना था, एक्सपेंसेस क्या हुए थे वो क्या करने हैं, थोड़ा सा काम करने हैं, ज़्यादा करने हैं, वो इस पर बेस था, ठीक है। Traditional budgeting works on cost accounting principle. याद रखना जो ट्रेडिशनल बजटिंग है ना वो कॉस्ट अकाउंटिंग प्रिंसिपल के हिसाब से वर्क करता है, ठीक है। तो thereby it is more accounting oriented, इसमें क्या होता है अकाउंटिंग की ज़्यादा ज़रूरत होती है ट्रेडिशनल में। Whereas zero based budgeting is decision method, याद रखना ये डिसीजन मेथड होता है, ठीक है, जो डिसाइड वहाँ पे करेंगे वही होगा। आगे बढ़ते हैं हम fifth point, in traditional budgeting the top management takes decision regarding any amount that will be spend on a particular product. याद रखना ट्रेडिशनल में क्या होता है, टॉप मैनेजमेंट बैठती है और वही डिसीजन लेती है कहाँ पे हमने कितना स्पेंड करना है, पर्टिकुलर प्रोडक्ट बनाने में या ख़रीदने में कितना पैसा हमें खर्च करना है, वही डिसीजन लेता है। लेकिन इन ज़ीरो बजटिंग, हाँ based budgeting the decision regarding the spending of sum of the particular product is on the managers. ये किसके, याद रहे ज़ीरो बेस्ड बजटिंग किसके हिसाब से बनाया जाता है, वो जितना भी सम होगा या जितना भी खर्चा होगा वो कौन, ठीक है, एक प्रोडक्ट को बनाने के लिए या बेचने में या ख़रीदने में कितना पैसा लगना चाहिए वो कौन डिसाइड करेगा, मैनेजर। और वहाँ पे क्या कौन करता है, टॉप लेवल मैनेजमेंट करता है गाइस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम, zero budget, zero based budgeting is better than traditional budgeting. याद रहे ज़ीरो बेस्ड बजटिंग जो है बेटर होती है देन ट्रेडिशनल बजटिंग से। When it comes to clarity and response, इसमें ज़्यादा क्लियरिटी होती है और रेस्पॉन्स भी ज़्यादा होता है, ठीक है। Last point that is traditional budgeting follows a monotonous approach. याद रखना मोनोटोनियस अप्रोच ये फॉलो करता है और ज़ीरो बेस्ड बजटिंग ये करता है स्ट्रेट फॉरवर्ड अप्रोच, ठीक है, ठीक है गाइस। तो ये आपका रहा, मैंने इसमें मतलब थोड़ा सा तेज़ पढ़ाया क्योंकि ये थ्योरेटिकल है, आपको इतना ही पढ़ना है, ठीक। ये ये तो थोड़ी ये प्रैक्टिकल है जो कि आपको सम मतलब उतना ज़्यादा, ये तो अगर आप मतलब एक रिवीजन भी करते हो ना ये आपको ईजी समझ आएगा गाइस, ठीक है। तो दीजिए इजाज़त, कल मिलते हैं हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफिज़ और दुआओं में याद रखना।